Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे European cricket league T ten की, जो कि मैच होने वाला है यहाँ से टूनब्रिज वेल्स वर्सेस ड्यूस के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर्स पर एक बार नजर कर लेते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में लेके जा सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहने वाला है उसके बारे में बात कर लेंगे, प्लस पिच रिपोर्ट के बारे में बात कर लेंगे, प्लस लास्ट में हमारी फैंटेसी टीम एक बार देख लेंगे कि कौन से प्लेयर को हम लेके जाने वाले, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। लेकिन इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो यार सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यार ये जो टूर्नामेंट चल रही है पूरी टूर्नामेंट कवर की जाएगी और इसके साथ साथ आपको शारजा टी टेन जो चल रही है वो भी कवर की जाएगी, बंगाल वुमेन्स टी ट्वेंटी जो चल रही है ना वो भी कवर की जाएगी। तो जो भी अच्छे अच्छे मैचेस है जिसमें आप अच्छी विनिंग कर सकते हो वो सारी मैचेस कवर की जाएगी। प्लस कल की बात करो तो कल के लिए ओमान टी ट्वेंटी जो शुरू हो रहा है ना वो मैच की भी कवर की जाएगी। तो सारे अच्छे मैच कवर किए जाएंगे। तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम से जुड़ जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है। तो इस मैच की बात करो तो मैच रात को साढ़े नौ बजे शुरू होगा, कर्टमा और मलंगा स्पेन के अंदर। बाकी पिच रिपोर्ट की बात करूँ तो देखो आर्टिफिशियल पिच है, सपाट पिच रहने वाली है, तो यहाँ से बैट्समैन और बॉलर्स दोनों को यहाँ पर चांसेस मिल सकता है। लेकिन यार टी टेन है तो बस मारने वाला गेम है, तो कभी ना कभी हिटिंग के लिए यहाँ पर विकेट्स गिर जाती है। और वैसे भी देखो प्रोफेशनल प्लेयर्स तो है नहीं, तो यहाँ से विकेट्स भी गिर सकती है। तो यहाँ से बैटिंग और बॉलर्स दोनों को यहाँ से एडवांटेज मिल सकता है, तो अच्छा खासा स्कोर बनता हुआ दिखाई दे सकता है। बाकी यहाँ से बात करूँ टूनब्रिज वेल्स की, तो अभी तक पाँच मैच खेले, जहाँ पर चार मैच वो जीत के आ रही है, वो जीते थे ज़बरदस्त, और एक मैच वो हार के आ रही है, वो वो मैच भी ज़बरदस्त हारा था उन्होंने, और जो मैच हारा है वो उन्होंने ऑलरेडी ड्यूस के सामने भी ड्यूस के सामने ही हारा है, और वो भी पूरे दस विकेट से मैच हारा हुआ है। तो आज का मैच एक बार वापस वही वही दोनों टीमों के बीच में हो रहा है, तो एक अच्छी मैच यहाँ पर देखने को मिल सकती है। वीरज भाटिया यहाँ से ओपनिंग करवा रहे हैं। पहली मैच के अंदर सत्रह रन किए थे, दूसरे मैच खेले नहीं, इसके बाद सत्ताईस किए, इसके बाद एक रन किया, तो ठीक ठाक परफॉर्मेंस है। और ऐसे भी ओपनिंग कर रहे हैं तो थोड़े से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं हमारे लिए। बाकी ओवरऑल रिकॉर्ड्स की बात करूँ तो तीस मैच के अंदर आठ सौ सत्तानवे रन है, एक विकेट लिया हुआ है, ओवर्स भी की हुई है, लेकिन बॉलिंग की बात करूँ तो अभी तक तो उन्होंने एक भी ओवर्स नहीं की। यहाँ से बात करूँ हुगो विलियम्स, तो ठीक ठाक परफॉर्मेंस, पहली मैच वो खेले नहीं, दूसरी दोनों मैच की बात करूँ तो छः दो रन किए थे, लास्ट मैच की बात करूँ तो जीरो रन किया था, तो इनका भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस है। स्मॉल लीग में हम इनको भी थोड़ा सा अवॉइड कर सकते हैं। यहाँ से बात करूँ जॉनी शेफरसन, तो पहली मैच वो खेले नहीं थे, दूसरी मैच के अंदर चौदह रन किए थे और एक ओवर्स की गेंदबाजी की थी जहाँ पर विकेट्स नहीं मिला था। दूसरी मैच के अंदर भी ओवर्स की विकेट नहीं मिला, तीसरी मैच के अंदर भी ओवर्स की विकेट नहीं मिला, तो इतना कुछ खास परफॉर्मेंस रहा नहीं है। <coughs> लास्ट मैच की बात करें तो ग्यारह रन किए थे बैटिंग करते हुए, तो ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, इतना कुछ खास परफॉर्मेंस रहा नहीं अभी तक। तो यहाँ से बात करूँ मार्क मैकलिन, जो कि पहली मैच खेले नहीं थे, दूसरी मैच की बात करूँ तो दो ओवर्स की गेंदबाजी की थी जहाँ पर एक विकेट मिला था, और तीसरी मैच की बात करूँ तो दो ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए एक विकेट मिला था। लास्ट मैच की बात करूँ तो ओवर्स नहीं करवाई थी, लेकिन बैटिंग करने की बात करूँ तो ग्यारह रन का स्कोर किया था। तो देखो ये ये जो टीम है ना उनकी अभी एक मैच चल रही है रिसेंटली मैच, और वहाँ पर भी उनकी हालत थोड़ी सी नाजुक है, यानी कि हारने की कगार पर है। तो ऐसे थोड़ी सी बात करूँ तो ड्यूक्स और दोनों के बीच में मैच अच्छी होने वाली है। यहाँ से बात करूँ क्रिस विलियम्स तो इनको ओपनिंग ओपनिंग आना चाहिए था, लेकिन लास्ट मैच की बात करूँ तो वो नीचे थोड़े से खेले थे। I think अभी जो रिसेंटली मैच चल रहे हैं ना उसमें शायद उन्होंने ओपनिंग की है, तो पैंतालीस किए, इक्कीस किए, उनतीस किए, सैंतीस किए, लगातार अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। लेकिन रिसेंटली जो मैच चल रहे हैं ना वहाँ से वहाँ पर कोई ज़्यादा परफॉर्मेंस किया नहीं। I think शायद एक रन ही किया है या जीरो पे आउट हो गए, काफ़ी सस्ते में आउट हो गए। मैंने अभी स्कोर देखा नहीं, खाली पॉइंट्स देख के बोल रहा हूँ, क्योंकि अभी तक एक ही पॉइंट जनरेट किया है उन्होंने, तो इसके लिए आ, लेकिन हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं क्योंकि अगली मैच के अंदर वो ऊपर से ही खेलेंगे। यहाँ से बात करूँ इयान मैकलिन, तो पहली मैच के अंदर परफॉर्मेंस करने का मौका नहीं मिला, बाकी सारी मैच के अंदर ओवर्स करवा रहे हैं। पहले दूसरी मैच के अंदर उनको विकेट नहीं मिला था, लेकिन तीसरी मैच की बात करो तो दो विकेट निकालते। फिर लास्ट मैच की बात करो तो एक ओवर की गेंदबाजी करते हुए विकेट लेस रहे थे। बाकी बैटिंग की बात करो तो ग्यारह रन किए थे। बाकी लियाम बटरी की बात करो तो विकेट कीपिंग सेक्शन में दिख जाएंगे, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होने वाले। मैं इनको ज़्यादा प्रीफर नहीं करता स्मॉल लीग के अंदर। ग्रैंड लीग में ज़्यादा रिस्की खेलो, पाँच छः टीम बनाओ, इसमें एक आधी टीम में लेके जाना हो तो लेके जा सकते हो, बाकी इतने कुछ खास नहीं रहने वाले, मैं इनको ज़्यादा प्रीफर नहीं करता। यहाँ से बात करूँ मैट बार्कर, तो पहली मैच के अंदर बैटिंग नहीं आई थी, दो ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए एक विकेट मिला, दूसरी मैच वो खेले नहीं, इसके बाद पंद्रह रन किए, विकेट नहीं मिला। और बाकी अभी तक ठीक ठाक परफॉर्मेंस, एक बार तीन विकेट निकाल लिए और आज की मैच में भी धमाकेदार परफॉर्मेंस दे रहे हैं। I think बहुत सारे पॉइंट जनरेट करके दे दिया हमको, तो वेरी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। अभी रिसेंटली जो मैच चल रही है ना, तो ये अगर वीडियो देख लिया है ना तो टी डब्ल्यू की जो पहली मैच चल रही है ना, वो एक बार स्कोर कार्ड आप जरूर देख लीजिएगा, वो मैंने ऐड नहीं किया, यहाँ से मैंशन नहीं किया, लेकिन आपको टेलीग्राम में इसको जो भी स्टेट्स हैं और जो भी स्कोर कार्ड है आपको टेलीग्राम के अंदर मैं प्रोवाइड करवा दूंगा। तो इसके लिए बोलता हूँ टेलीग्राम से जुड़ जाना, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, या फिर आप सर्च कर लेना at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आप उसे ज्वाइन कर लेना और आपको वहाँ पर हमारी चैनल भी मिल जाएगी। तो जहाँ से स्मॉल लीग की टीम मिल जाएगी, फाइनल अपडेट वहीं पर सब मिल जाएगा। यहाँ से बात करूँ बेली वाइटमैन अच्छी पिक हो सकती है, हर एक मैच में लगभग पूरी ओवर्स करवा रहे हैं, विकेट्स भी निकाल रहे हैं। पहली तीनों मैच की बात करूँ तो तीन मैच के अंदर चार विकेट निकाले थे, लास्ट मैच के अंदर विकेट लेस रहे थे, लेकिन अभी रिसेंटली मैच के अंदर भी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस कर रहे हैं, तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। यहाँ से मैं उनको लेकर जाना है। यहाँ से बात करूँ जॉय मैक कैफरी, तो पहली मैच के अंदर बैटिंग नहीं की थी, दो ओवर्स की गेंदबाजी की थी जहाँ पर विकेट नहीं मिला था। इनसे हमको एक्सेप्टेशन बहुत ही आप देख सकते हो इक्कीस मैच के अंदर तीस विकेट निकाले हुए थे, लेकिन एक्सेप्टेशन के अनुसार उन्होंने परफॉर्मेंस बिल्कुल नहीं दिया अभी तक। अभी तक तो विकेट लेस रहे, हो सकता है अगली मैच के अंदर खेले एक आधी विकेट निकाल ले, लेकिन अभी तक तो विकेट लेस रहे। यहाँ से बात करूँ देव स्मिथ की, तो पहली मैच के अंदर बैटिंग से परफॉर्मेंस करने का मौका नहीं मिला, एक ओवर की गेंदबाजी की विकेट नहीं मिला। इसके बाद लगातार दोनों ही मैच में दो दो विकेट लेके आ रहे हैं, एक बार उनतीस रन का स्कोर भी किया, तो अच्छी चॉइस हो सकती है। आप देव स्मिथ को अपनी टीम में लेके जा सकते हो, अच्छी चॉइस हो सकती है हमारे लिए। ऐसे बात करूँ बेंच की, तो एलेक्स विलियम्स दिख जाएंगे, हो सकता है अगली मैच में खेलते हुए नजर आ जाए, क्योंकि रिसेंटली जो मैच चल रही है वहाँ पर खेल रहे हैं और I think कि शायद अट्ठाईस रन भी बनाए हुए उन्होंने थोड़े से ऊपर तीसरे या चौथे नंबर पर बैटिंग करते हुए तो अच्छी चॉइस हो सकती है यहाँ से। ठीक ठाक परफॉर्मेंस दिया है अभी तक तो और थोड़े से ऊपर खेलेंगे तो इनको हमें लेके जाना होगा अगर खेलते हुए नजर आए तो। यहाँ से बात करूँ क्रिश्चियन डेविस तो एक रन ही बनाए थे एक मैच के अंदर और दूसरी मैच वो खेले नहीं थे, लेकिन रिसेंटली जो मैच चल रही है उसमें वो खेल रहे हैं, तो उनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा। यहाँ से बात करूँ मार्कस ओरियोडन के तो वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले, रिसेंटली भी मैच खेल रहे हैं, अभी जो मैच चालू है वहाँ पर वो खेल रहे हैं, तो अच्छी पिक हो सकती है। यहाँ से मार्कस ओरियोडन इनको लेके ही जाना पड़ेगा, क्योंकि भाई जनता भर भर के लेके आएंगी तो हमें एज ए प्लेयर तो कम से कम लेके जाना ही पड़ेगा। यहाँ से बात करूँ माइकल वॉकर की तो उनसे भी बहुत ज़्यादा एक्सेप्टेशन थी, लेकिन उन, उन्होंने भी एक्सेप्टेशन के अनुसार बिल्कुल परफॉर्मेंस नहीं दिया है। 28 मैचेस के अंदर 41 विकेट से, लेकिन पिछली दो मैच खेले जहाँ पर दोनों मैच में सिर्फ एक ही विकेट मिला है और एक एक ओवर्स की गेंदबाजी की, लेकिन एक्सेप्टेशन थी उनसे कि दो दो ओवर्स करवा ले, लेकिन ओवर सिर्फ एक एक ही करवाई थी। तो यहाँ से बात करूँ टीम डी आर एक्स की तो अहमद नबी आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे, बंदा ज़बरदस्त मारता है भाई। पहली मैच के अंदर सिर्फ एक रन किया था, लेकिन इसके बाद उन्होंने बल्ला खोल दिया है। फिफ्टी नाइन की, ट्वेंटी थ्री के, सेवेंटी फोर और थर्टी सिक्स, सेवेंटी फोर आप देख सकते हो, फिफ्टी नाइन देख सकते हो। ये बंदा हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट रह सकता है, हमें उनको कैप्टनशिप या वाइस कैप्टनशिप दे सकते हैं, सीधी चॉइस हो सकती है हमारे लिए। अहमद नबी हमें उनको लेके जाना होगा और अच्छी अच्छी चॉइस हमारे लिए रहने वाली है। यहाँ से बात करूँ हमजा नियाज तो अच्छे से साथ निभा रहे हैं यहाँ से अहमद नबी के साथ। आप देख सकते हो यहाँ से लास्ट मैच के अंदर इन्होंने यही टीम के साथ यानी कि टी डब्ल्यू के सामने ही उन्होंने दोनों ने ओपनिंग जोड़ी ने ही मैच जिता ली थी, यानी कि किसी के भी नीचे बैटिंग नहीं आई थी, क्योंकि ये मैच ये टीम दस दस विकेट से जीत ली थी। तो यहाँ से दोनों ही ज़बरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं, दोनों को हमें लेके जाना पड़ेगा, हमजा नियाज और यहाँ से अहमद नबी, दोनों के ऊपर हम रिस्क नहीं ले सकते। यहाँ से मोहम्मद निसार भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, क्योंकि एक तो ऊपर से बैटिंग करवा लेते हैं, प्लस ओवर्स पूरी करवा रहे हैं, दो दो ओवर्स हर एक मैच में लगभग पूरी करवा रहे हैं, तो हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं। इवन कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप भी दे सकते हो, निसार अच्छी चॉइस होने वाले हैं। यहाँ से बात करूँ तबीज़ भट्टी, तो ये भी हर एक मैच में पूरी ओवर्स करवा रहे हैं, तो इनका टॉप ऑर्डर जो है ना, टॉप ऑर्डर हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। नबी हो गया, नियाज हो गया, निसार हो गया, यहाँ से तबीज़ भट्टी, ये चारों को ही हमें लेके जाना है। इवन अहमद नबी और यहाँ से मोहम्मद निसार और तबीज़ भट्टी की बात करो तो ये तो कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप की चॉइस है, तो काफ़ी अच्छी मैच होने वाली है। यहाँ से बात करूँ मोहम्मद चौधरी की तो ओके ओके पिक रहेंगे, इतना कुछ खास परफॉर्मेंस दिया नहीं अभी तक। यहाँ से बात करो कामरान अहमद जाई, वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले, एज ए प्लेयर तो हमें उनको लेके जाना ही होगा। बाकी हर एक मैच में आपको विकेट लेते हुए नजर आएंगे। अभी तक जितने भी मैचेस खेले लगभग सारी मैच के अंदर विकेट लेके आया हुआ है, खाली एक मैच के अंदर विकेट लेस रहे थे। यहाँ से बात करो वाहिद अब्दुल की, तो ये भी ओके ओके पिक रहेंगे, इतने कुछ खास रहने वाले नहीं है, तो इनको मैं ज़्यादा स्मॉल लीग के अंदर प्रीफर नहीं करूँगा, क्योंकि बहुत सारे ऑप्शंस है, तो यहाँ से ऐसे जो प्लेयर्स हैं उनको लेने का कोई चांसेस बनता नहीं है, यानी कि हम लोग इनको अवॉइड कर सकते हैं स्मॉल लीग के अंदर। आप रिस्क लेना चाहो, पाँच दस पाँच छः टीम बना रहे हो तो वहाँ से एक एक दो टीम के अंदर रिस्की प्लेयर को ले सकते हो। यहाँ से बात करूँ सहजब मोहम्मद तो ठीक ठाक परफॉर्मेंस, इतना कुछ खास परफॉर्मेंस रहा नहीं एक ही मैच के लिए, जहाँ पर एक विकेट उनको मिला था, दूसरी मैच के अंदर कोई परफॉर्मेंस करने का मौका नहीं मिला। यहाँ से बात करूँ जहीर अम्मार जो कि दो मैच के लिए जहाँ पर जीरो और सात रन किया है, राइट हैंड बैटिंग करवा लेते हैं प्लस विकेट कीपिंग करवा लेते हैं, तो इतने कुछ खास नहीं रहने वाले हमारे लिए एक ऑप्शन है क्रिस विलियम्स, तो हम उनको अवॉइड करके जाएंगे। यहाँ से बात करो अफरीदी यासिन जो कि हर एक मैच में लगभग पूरी ओवर्स करवा रहे हैं, विकेट्स भी ले रहे हैं। पहली मैच के अंदर एक विकेट निकाला, दो विकेट निकाले, फिर एक एक विकेट निकाला, तो हर एक मैच के अंदर आपको विकेट लेते हुए नजर आएंगे। तो यहाँ से आफरीदी यासीन एक अच्छी चॉइस हो सकते हैं, मैं उनको लेके जाना है। यहाँ से बात करूँ अलेक्जेंडर हारकुक की, तो तीन मैचेस खेले थे जहाँ पर एक भी रन नहीं किया और अभी तक शायद दो तीन मैच खेल चुके, लेकिन परफॉर्मेंस करने का मौका ही नहीं मिला उनको, न बैटिंग करने का मौका मिला है ना बॉलिंग करने का मौका मिला है, तो इनको तो हम अवॉइड करके ही जाएंगे। यहाँ से बात करूँ बेंच की, तो उमर खान आपको दिख जाएंगे और यहाँ से मोहम्मद वहाब वहाब खान दिख जाएंगे जो कि दो मैच खेले, दो और सात रन किए और बाकी इनको खेलने का मौका नहीं मिला है। तो सारे टीम के प्लेयर्स के स्टेट्स आपके सामने। तो अभी हम देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम के कौन से प्लेयर को हम लेके जाने वाले, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। तो यहाँ से विकेट कीपिंग सेक्शन की बात करें तो सीधी चॉइस है हमारे पास सी विलियम्स, और बाकी दोनों प्लेयर्स इतने कुछ खास नहीं है, अपने दिन के हिसाब से बिल्कुल फॉर्म में नहीं है, तो यहाँ से सी विलियम्स को लेके जाएंगे और कोई ऑप्शंस नहीं है हमारे पास। यहाँ से बैटिंग सेक्शन की बात करूँ तो Ahmad Nabi very important pick रहने वाले, इनको तो हम छोड़ के नहीं जा सकते। यहाँ से बात करूँ एच नियाज और यहाँ से वी भाटिया को हमने पिक किया हुआ है। यहाँ से मैंने एक रिस्क लिया है, यहाँ से ए विलियम्स की जगह पर वी भाटिया को मौका देके एक बड़ा रिस्क लिया है। आप क्या कर सकते हो ना, ए विलियम्स को अगर आपको लेना है तो यहाँ से बॉलिंग सेक्शन में आपको रिस्क लेना पड़ेगा या फिर ऑलराउंडर सेक्शन में आपको रिस्क लेना पड़ेगा। एक ऑलराउंडर सेक्शन में भी मैंने एक रिस्क लिया है यहाँ से ओरियो डन के ऊपर। इनको क्या हो सकता है, इनको अगर लेना हो तो आपको किसी ना किसी बड़े प्लेयर पर रिस्क लेना पड़ेगा। हो सकता है आप टी भट्टी पर रिस्क ले सकते हो। बाकी यहाँ से टी भट्टी को पिक किया मैंने, एम निसार को पिक किया, यहाँ से डी स्मिथ और यहाँ से वाहिद अब्दुल को मैंने पिक किया हुआ है। यहाँ से बॉलिंग सेक्शन की बात करूँ तो वाइट मैन है, यहाँ से बारकर है और यहाँ से ए यासिन को मैंने पिक किया हुआ है। आप चाहे तो आ, बस ज़्यादा कोई ऑप्शंस भी नहीं है और अच्छे ऑप्शंस भी नहीं है। एस मोहम्मद को मौका देना चाहो तो दे सकते हो। आ, तो मेरी टीम तो कुछ इस तरह से हो सकती है। आ, कैप्टन मेरे रहेंगे अहमद नबी और वाइस कैप्टन मेरे रहेंगे एम निसार। वाइस कैप्टनशिप और कैप्टनशिप की चॉइस की बात करूँ तो यहाँ से वाइट मैन को आप दे सकते हो, अच्छी चॉइस है। टी भट्टी है एक चॉइस, यहाँ से डी स्मिथ भी अगर ओवर्स करवाते तो हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो कुछ इस तरह से मेरी टीम हो सकती है, लेकिन ये याद रहे ये मेरी डेमो टीम है, ये मेरी फाइनल टीम नहीं है। और इसमें फाइनल लाइनअप के बाद आपको काफ़ी सारे चेंजेस होते हुए दिखेंगे। तो फाइनल लाइनअप के बाद फाइनल टीम के लिए सिंपली टेलीग्राम से जुड़ जाना और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक अटैच किया, प्लस आपको नीचे कॉमेंट सेक्शन में भी लिंक अटैच करके दे दूंगा। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो सीधे जाए टेलीग्राम में, वहाँ जाकर सर्च करिए FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिलेगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है। तो यहाँ पर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को आप लाइक और शेयर जरूर कर सकते हो, थोड़ा सा सपोर्ट दिखा सकते हो यार, हम इतनी मेहनत करें तो आप अपनी तरफ से थोड़ा सा सपोर्ट दिखा सकते हो। और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि ये जो टूर्नामेंट है पूरी कवर की जाएगी। इसके साथ साथ बाकी जो भी अच्छी अच्छी टूर्नामेंट है जहाँ पर विनिंग अच्छी हो सकती है वो सारी टूर्नामेंट कवर की जाएगी और आपको टीम भी मिलती रहेगी। तो फिर जुड़ना बिल्कुल ना भूलिए, हमारे साथ जुड़े रहोगे तो अच्छी विनिंग करते रहोगे। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छी एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी विनिंग करते रहो। जय हिंद, जय भारत।